गुड इवनिंग साथियों, gyan ghar यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। बीपीएससी फेज थ्री का प्रैक्टिस सेट चल रहा है। विज्ञान का क्वेश्चंस आज जो आपका जो है सेशन है टेस्ट सीरीज का, वो आपका केमिस्ट्री से संबंधित है। किससे संबंधित है? केमिस्ट्री से संबंधित है। दो लेक्चर आपका फिजिक्स से रिलेटेड हुआ, आज जो दो लेक्चर है वो केमिस्ट्री से रिलेटेड है। यानी आपका क्वेश्चन जो है इसी के इर्द गिर्द रहने वाला, इससे बाहर कुछ भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। आप इसको ईमानदारी पूर्वक देख करके जाइएगा। एग्ज़ाम का डेट बहुत करीब आ गया है, इसलिए जो भी सेट में क्वेश्चंस जा रहे हैं पहले प्रयास करिएगा कि खुद से बनाने का। जब नहीं समझ में आए तो एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है, उसको देख लीजिएगा आप, ठीक है ना। क्वेश्चन का डिस्कस भी डिस्कस भी किया गया है, उसको भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। समय आपका बहुत ही बहुत बहुमूल्य है और आपके समय को मैं बगैर किल किए हुए डायरेक्ट आते हैं हम लोग सेट पे। आज का सेट है केमिस्ट्री से संबंधित, जो बीपीएससी ने पूछने का काम किया है और पूछता रहा है और पूछेगा भी, ठीक है। इससे बचा नहीं जा सकता। दिख रहा आपको? दिख रहा है? अच्छा, कैमरा वाला में दिक्कत होगी, देख लेते थोड़ा सा चेक कर लेते। नहीं चलिए उधर भी दिखेगा। आप लोग को दिख रहा है? कोई दिक्कत? चलिए, कोई अगर दिक्कत है तो कमेंट करके बताइए, हाँ नहीं दिक्कत है तो फिर हम लोग क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन करिए। पहला प्रश्न आपका है, निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन करें। इनमें से गलत कथन कौन है? तो आप जानिए, जब गलत कथन चुनने की बात आती है तो इसमें दिए गए ऑप्शन के बारे में मुझे जानकारी होना बहुत ज़रूरी होता है। पहला ऑप्शन ये देखो, सार लिखा गया, सार नहीं है, ये क्षार है। बहुत लोग सार समझ लेंगे तो सार नहीं है, ये क्या समझिएगा, ये बेस क्षार है। क्षार धातुओं में लिथियम प्रबलतम उपचायक है, यानी लेस रिड्यूसिंग एजेंट है। बिल्कुल आपका एकदम सही बात है। क्षार धातु जल के साथ अभिक्रिया द्वारा उनके हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, यानी क्षार धातु जो है बिल्कुल जल के साथ अभिक्रिया करके, मतलब क्षार जो भी, क्षार कहने का मतलब अल्कली, यानी हमारे पास एस ब्लॉक का जो एलिमेंट है, यानी पहला फर्स्ट पीरियड की बात करिए, पहली आवर्त का जो भी हमारा एलिमेंट्स है वो सब के सब हमारा क्षार है, मतलब अल्कली है। अल्कली कहने का मतलब ये पानी में घुलनशील है, पानी में घुलनशील है। घुलनशील होने के कारण ही इसको क्षार कहा गया है। यानी अल्कली मेटल आप नाम सुने होंगे, तो ये आपका प्रथम आवर्त का जो भी एलिमेंट्स है, जो भी तत्व है, सबको हम लोग क्षार कहेंगे, अल्कली कहेंगे, ठीक है। तो ये भी बात सही है आपका।
के ओ टू में के की ऑक्सीकरण संख्या प्लस चार है, यही तो बहुत बड़ा बमंडर है। के ओ टू में के का प्लस फोर ऑक्सीडेशन नंबर नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पे पोटेशियम का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू होगा, ठीक है, ये आपका बमंडर, ये आपका गलत है। उपयोग में से एक से अधिक, उपयोग में से कोई नहीं, तो आपका गलत है सी नंबर, ठीक है, क्योंकि पोटेशियम का फ्री इलेक्ट्रॉन जो होता है एक ही होता है और एक पोटेशियम का प्लस वन होगा और यहाँ जुड़ा हुआ हमारा जो है दो ऑक्सीजन, इसका मतलब इसका मतलब हुआ क्या बोलिए कि प्लस वन से भी कम होगा हमारा, यानी एक एलिमेंट यानी एक पोटेशियम जो है ऑक्सीजन जब पर ऑक्साइड होता है तो माइनस वन होता है और जब ऑक्सी ऑक्साइड होता है तो माइनस टू होता है चार्ज, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा पोटेशियम का चार्ज होने वाला है वो प्लस टू होने वाला है, ठीक है, बिल्कुल। तो आपका यही कथन गलत है जो प्लस फोर कर दिया है, और बहुत साथी को नहीं पता होगा तो एक ऑक्सीजन का माइनस टू लेकर के यहाँ दो ऑक्सीजन है तो माइनस फोर इसका निकालना है, पोटेशियम का निकालना है, इस कंपाउंड पे कोई चार्ज नहीं तो इक्वल टू जीरो कर देंगे और जीरो करते ही जो है ये हो जाएंगे हमारा के बराबर प्लस फोर, और ना आगे देखेंगे ना पीछे देखेंगे, दे दनादन आंसर मार देंगे धक शिखर, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। तो जब हम एग्ज़ाम देने बैठे तो आँख कान नाक सारा चीज़ को खोल करके बैठे कि क्वेश्चन हमसे पूछ क्या रहा है और क्वेश्चन का उत्तर हम दे क्या रहे हैं। किसी ने बहुत अच्छी बात पूछी, क्या पूछी कि सफलता क्या है? तो सफलता एक प्रतीक्षा है, सफलता एक संघर्ष है, सफलता एक करवा घोट है, सफलता एक काफ़ी तपस्या के बाद मिलने वाला मिठास है। यानी सफलता यूं ही नहीं मिलेगा। सफलता को परिभाषित करने में आप भी सक्षम हैं, हर व्यक्ति सक्षम है। सफलता यूं ही नहीं मिलता, सफल सफलता एक संघर्ष के नाम है, सफलता सफलता एक तपस्या का नाम है, सफलता एक करवी घोट पीने का नाम है, सफलता एक प्रतिज्ञान का नाम है। यूं ही सफलता नहीं हाथ लगेगी। तो आप भी इसको परिभाषित करने में सक्षम, हर व्यक्ति सक्षम है। बस सफलता के बारे में समझ लीजिए। इसलिए आपको सिलेक्शन लेनी है तो हर एक पॉइंट पे देखना, फोकस्ड होना पड़ेगा। जहाँ जहाँ से क्वेश्चन पूछने का ट्रेंड रहा है या जहाँ जहाँ से पूछा जा रहा है, जो क्वेश्चंस का कंसेप्ट पॉइंट है। निम्न में से कौन सा परमाणु क्रमांक युग्म एस ब्लॉक के तत्व को दर्शाता है? एस ब्लॉक से आने का मतलब कि जब हम कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे, तो अंतिम आने वाला अंतिम आने वाला इलेक्ट्रॉन जो होगा, अंतिम आने वाला इलेक्ट्रॉन वो आपका एस ब्लॉक में जाएगा। आने वाला इलेक्ट्रॉन एस ब्लॉक में अगर एंट्री मारेगा तो उसको हम लोग कहेंगे एस ब्लॉक कहेंगे। अगर बात करिए हमारा सात, हमारा एस ब्लॉक नहीं है, सात नाइट्रोजन का होता है, और नाइट्रोजन कन्फिगरेशन करके चेक कर लीजिए, one s two, two s two, चार हो गया, ये हो गया हमारा two p three, last electron p में जा रहा, इसका मतलब ये हुआ कि नाइट्रोजन हमारा पी ब्लॉक का है। नाइट्रोजन क्या है हमारा? पी ब्लॉक का है। आई बात समझ में? तो हमारा पहला ऑप्शन कैंसिल। दूसरा चेक करते हैं, हमारा उन्नीस है, उन्नीस है तो ये हमारा one s two, two s two और two p six, three s two, three p six, three p six कितना हो गया आठ और दस छः सोलह, यहाँ तक कितना दस छः सोलह दो अठारह, बच रहा हमारा फोर एस, फोर एस में वन, यानी उन्नीस वाला हमारा जो है एस ब्लॉक तो है ये। तो छप्पन हमारा देखिए, छप्पन किसका होता है? बेरियम का एटॉमिक नंबर जो होता है छप्पन होता है, और बेरियम हमारा एस ब्लॉक एलिमेंट है। बेरियम हमारा क्या है? एस ब्लॉक एलिमेंट है। तो हमारा answer B number is the correct answer है। ठीक है, यानी ब्लॉक से संबंधित समझिए कि लास्ट इलेक्ट्रॉन जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो अंतिम इलेक्ट्रॉन जिस सबसेल में जाएगा उसी को हम लोग उसका ब्लॉक कहेंगे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपका आता है, परमाणु भार में वृद्धि के साथ क्षार धातुओं के गलनांक है, यानी परमाणु भार में वृद्धि के साथ क्षार धातु के जो गलनांक होता है वो कम जाता है, कमी होती है। ठीक है, क्या होती है? कमी होती है। निम्न में से किसके अतिरिक्त क्षार धातुओं ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके परऑक्साइड, कहीं कहीं क्षार लिखाता है, कहीं झाड़ लिखाता है, कुछो कुछो लिखा जा रहा है आजकल, है ना। आप भी सोचते होंगे कि क्या क्या लिखा हुआ है। खैर कोई नहीं, एरर होते रहता है, लर्निंग फेज है ना, सीखते सीखते सारा चीज़ हो जाएगा, है ना, हर कोई सीखता है। निम्न में किसके अतिरिक्त क्षार धातु धातुओं का ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके परऑक्साइड का निर्माण करती है, परऑक्साइड का निर्माण करती है, तो याद रखिएगा परऑक्साइड सोडियम ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर बनाती है, सोडियम ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर बनाती है सोडियम ऑक्साइड। क्या बनाती है? Sodium oxide, sodium oxide. जहां पे ऑक्सीजन का माइनस टू होगा उसको हम लोग कहेंगे सोडियम ऑक्साइड, यानी ऑक्साइड कहेंगे। जहां ऑक्सीजन का चार्ज माइनस वन होगा वहां हम बोलेंगे पर ऑक्साइड। क्या बोलेंगे? पर ऑक्साइड बोलेंगे। ठीक है, सीजियम सोडियम ये ऑक्साइड बनाते हैं, ठीक है, लिथियम परऑक्साइड बनाता है। लिथियम क्या बनाता है? परऑक्साइड बनाता है। एल I to जो होता है इसका क्या होता है? ओ टू होता है। तो ये याद रखिएगा, लिथियम परऑक्साइड बनाता है, ठीक है ना। तो ये आपका आंसर है, C number the correct answer. अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसे पर्ल एस कहा जाता है? तो याद रखिए पोटेशियम कार्बोनेट को पर्ल एस कहा जाता है, पर्ल एस, ठीक है। Potassium carbonate K two C O three को पर्ल एस कहा जाता है। यहीं पे मार्बल की बात करें तो C A C O three को मार्बल कहा जाता है। बेकिंग सोडा की बात करें तो N A H C O three को बेकिंग सोडा कहा जाता है। सोडियम कार्बोनेट की बात करें तो N A two C O three, यहीं पे अगर हम टेन एच टू ओ लगा देंगे तो ये बन जाएगा हमारा वॉशिंग सोडा। क्या बनेगा? वॉशिंग सोडा बनेगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आपका, एप्सम लवण कहते हैं। एप्सम लवण किसे कहते हैं? तो इसको कहते हैं हम लोग magnesium sulphate into seven H two O को हम लोग एप्सम लवण कहते हैं, एप्सम सॉल्ट, यानी A number is the correct answer, ठीक है। चलिए C U S O four into five H two O को, इसको हम लोग कहते हैं ब्लू विट्रॉल, नीला थोथा, ब्लू विट्रॉल, ठीक है ना। यहीं पे अगर आपसे पूछ दिया जाए व्हाइट विट्रॉल का फॉर्मूला, तो याद रखिए व्हाइट विट्रॉल का फॉर्मूला तो Z N S O four into seven H two O, ठीक है। ब्लू विट्रॉल तो होगी आपका। चलिए लिथियम और मैग्नीशियम के गुण समान है क्योंकि लिथियम और मैग्नीशियम के गुण समान है, तो ये हमारा है, पहले लगाना पड़ेगा तब आपको समझ में आएगा। ये कुछ पीरियोडिक टेबल है हमारे पास, मान ले ये लिथियम, ये सोडियम, ये पोटेशियम, सॉरी, और ये lithium, sodium, potassium, radium, caesium, francium, ठीक है। और इस हमारे पास जो है ये फर्स्ट ग्रुप वाला है, ये सेकेंड ग्रुप की बात करें, सेकेंड ग्रुप की बात करें, कुछ कुछ लिखा रहा है आज के। ये हमारा पास है फर्स्ट ग्रुप, ये हमारा है सेकेंड ग्रुप। सेकेंड ग्रुप में हमारा beryllium, magnesium, calcium, scandium, barium, radium, ठीक है। चलिए दोनों के बीच का रिलेशन अगर हम देखेंगे तो हमारा जो आ रहा है ये ये कहलाता है डायगोनली रिलेशन। क्या कहलाता है? डायगोनली रिलेशन कहलाता है। यानी लिथियम का डायगोनल में कौन है? मैग्नीशियम है। इसीलिए लिथियम और मैग्नीशियम का गुण सेम होता है। वही चीज कहा है, मैग्नीशियम का गुण समान है। क्यों समान होता है? क्योंकि ये विकर्ण संबंध प्रदर्शित करते हैं। तो आप याद रखिएगा लिथियम और मैग्नीशियम में कैसा रिलेशन है? डायगोनली रिलेशन है, डायगोनली विकर्ण का संबंध है। सोडियम और कैल्शियम में डायगोनली, पोटेशियम और बोलिए स्कैंडियम में डायगोनली, ठीक है। आइए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है? मैंने अभी आपको बताया कि बेकिंग सोडा का फॉर्मूला होता है N A H C O three. तो आप याद रखिए कौन है? सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसको कहते हैं हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट को हम लोग बेकिंग सोडा कहते हैं। Sodium bicarbonate is known as baking soda, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से किस रत्न में बेरिलियम धातु उपस्थित होती है? तो यानी आप याद रखिए बेरिलियम धातु जो है एक ही है जो आपका महाराज क्या कहते हैं राजस्थान वाला एरिया में आपका निकलता है, पन्ना हीरालाल, आप नाम सुने होंगे, इसमें बेरिलियम धातु पाई जाती है, पन्ना लाल, ठीक है। इस ये पन्ना लाल थोड़ा आभूषण में थोड़ा शाइनिंग ज़्यादा होती है, चमक होती है, ठीक है। चलिए तो हर हीरे का और हर ज्वेलरी का कीमत अलग अलग होता है, आप देखते होंगे बड़ा बड़ा होर्डिंग लगा रहता है पन्ना लाल, ठीक है ना, आभूषण। आवर्त सारणी के ग्रुप वन के सभी तत्वों को जाना जाता है। मैंने अभी आपको बताया कि प्रथम ग्रुप वाले को, प्रथम समूह को हम लोग किस नाम से जानते हैं? अल्कली, मतलब क्षार के नाम से जानते हैं। अल्कली क्षारीय धातु कह सकते हैं आप इसको, क्षारीय धातु ए नंबर हो जाएगा आपका, क्षारीय धातु, ठीक है। चलिए उजला और पीला फास्फोरस है, उजला और पीला यानी फास्फोरस का ही बेटा है, चाहे वो उजला हो चाहे वो पीला हो। तो जब एक ही चीज का मेन का ये पार्ट बन रहे हैं तो इसको हम लोग कहते हैं एलोट्रोप्स। क्या कहते हैं? एलोट्रोप्स या अपरूप कहते हैं, एलोट्रोप्स या अपरूप कहते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? A number is the correct answer. समझ में आ रही है? चलिए ठीक है, बढ़े आगे, गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाइट्रिक अम्ल तैयार किया जाता है, तो नाइट्रिक अम्ल जो है आप याद रखिएगा इस प्रोसेस का एन एच थ्री का जो प्रोसेस है ओस्टवाल्ड प्रोसेस है, ओस्टवाल्ड ओस्टवाल्ड विधि से बनाया जाता है नाइट्रिक एसिड को। तो आंसर रखिएगा Ostwald process, B number is the correct answer, ठीक है। चलिए पी सी एल फाइव एक है, पी सी एल फाइव क्या है? तो इसको याद रखिएगा, पी सी एल फाइव को हम लोग ऑक्सीकारक कहते हैं, जो दूसरे को बढ़ाने का काम करता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ठीक है, चलिए ऑक्सीकारक, ऑक्सीकारक। ओलियम में H two S O four के साथ और कौन अवयव उपस्थित है? H two S O four के साथ होता है सल्फोनेट एस ओ थ्री। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपका B number the correct answer. ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन सब है। ठीक है, आपको बिल्कुल हल्का हल्का लग रहा होगा और क्वेश्चन कुछ इसी प्रकार रहने वाला है, इसलिए एग्जाम में जाने से पहले पूर्ण रूप से जितने सेट कराए हैं उन सभी सेटों को एक बार प्रैक्टिस तो एटलीस्ट कर ही करके जाइएगा। ठीक है, चलिए, नहीं जाइएगा फिर एग्जाम दे करके आइएगा, फिर फ़ोन करके कहिएगा कि सर ये क्वेश्चन मिस्टेक हो गया, छूट गया, आपके सेट में तो कराया हुआ था ही। तो जब वक्त बीतने के बाद अफसोस ही हो तो वो अफसोस क्या अफसोस करना, समय से पहले अगर जा गए होते तो शायद सिलेक्शन दिलाने में उस क्वेश्चन का अहम भूमिका हो जाता। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस जल पर एकत्र नहीं की जा सकती है? तो याद रखिएगा एच टू ए हमारा सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो हमारा जल पे जो है एकत्रित नहीं किया जा सकता है, S O two sulphur dioxide. ठीक है, चलिए अगला प्रश्न पे आते हैं हम लोग। सिलिका और हाइड्रोजन फ्लोराइड की प्रतिक्रिया से प्राप्त प्रतिफल है, तो हाइड्रोजन सिलिकॉन हेक्साफ्लोराइड होता है, हेक्साफ्लोराइड, हाइड्रोजन सिलिकॉन हेक्साफ्लोराइड, ये आपका आंसर होता है। ठीक है, चलिए बिस्मथ की सबसे अस्थायी ऑक्सीकरण अवस्था है, तो बिस्मथ की सबसे अस्थायी ऑक्सीकरण अवस्था होता है प्लस थ्री, याद रखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, सबसे अस्थायी मतलब स्टेबिलिटी ऑक्सीडेशन नंबर, जहां पे वो डोल नहीं सकता है वहां पे वो फिक्स्ड है। ठीक है, चलिए आइए अगला प्रश्न में आते हैं हम लोग। निम्नलिखित में कौन पी खंड का तत्व नहीं है? पी खंड का तत्व नहीं है मतलब क्या समझे? पी खंड का तत्व मतलब जो है पी ब्लॉक से बिलोंग नहीं कर रहा है। खंड लिख दिया, देखिए ब्लॉक, कहीं कहीं जो है ना ऐसा हिंदी घुसावेगा, ऐसा हिंदी घुसावेगा कि दिमाग में चक्रिया जाएगा, है ना। कहीं लिखेगा ब्लॉक और कहीं लिखेगा क्या खंड, यानी पी ब्लॉक से पूछ रहा है कि पी ब्लॉक का तत्व नहीं है, तो आपको पता होना चाहिए कि पी ब्लॉक का तत्व हमारे पास जो है फास्फोरस है, सल्फर है, टीन है, बट बैरियम जो है नहीं है। बैरियम हमारा एस ब्लॉक है, एस खंड है। क्वेश्चन के भाषा में लिख देते हैं एस खंड, ठीक है, एस खंड बैरियम, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आपका आता है, एच सी एल की खोज की थी। एच सी एल की खोज किसने की थी? एच सी एल की खोज ग्लोबलर ने की थी, ग्लाबर जिसको कहते हैं आप, यानी C number is the correct answer. चलिए, एच सी एल क्या है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड, मानव ह्यूमन में भी पाया जाता है, कहाँ? अमाशय में। एक क्वेश्चन पूछा था बायोलॉजी में कि रेनिन जो होता है, रेनिन वो कहाँ स्टोर होता है? बायोलॉजी का क्वेश्चन है, रेनिन कहाँ होता है? बिल्कुल आपने सही आंसर कहा, स्टमक, अमाशय में। करता क्या है? बिल्कुल आप सही आंसर कहा, मिल्क को पचाता है। मिल्क को पचाता है किस में? बच्चों में, बिल्कुल इनफैंट बच्चों में। कितने साल तक? दो से पाँच साल तक बच्चों में, ठीक है। और किसी किसी बच्चे में क्या होता है, दूध लेता उल्टी कर देता है, उसमें क्या कमी रहने के कारण रेनिन उस बच्चे में नहीं पाया जाता है, जिसके कारण वो दूध को डाइजेस्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। ये अमाशय में स्टोर होते हैं, है ना, अमाशय में सिक्रेट होता है जनरली, ये याद रखिएगा। और रेनिन बाय नेचर है क्या? प्रोटीन है। रेनिन क्या है? प्रोटीन है, ठीक है। चलिए, उत्कृष्ट गैस का मुख्य स्रोत है। उत्कृष्ट गैस का जो है आइडियल गैस, आप इनर्ट गैस की बात करिए, ये सब का जो है मुख्य स्रोत आपका वायुमंडल मिलने वाला है, वायुमंडल है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका, चक्रीय मेटाफॉस्फोरिक अम्ल में पी ओ पी बंध की संख्या है। तो चक्रीय मेटाफॉस्फोरिक पहले फार्मूला याद होना चाहिए, तो इसका फार्मूला होता है एच पी ओ थ्री का होल थ्राइस, मेटाफॉस्फोरिक जिसको हम लोग कहते हैं, एच पी ओ थ्री का होल थ्राइस होता है। स्ट्रक्चर बना लीजिए, तीन से मल्टीप्लाई करेगा तो फॉस्फोरस हो जाएगा तीन, तीन से मल्टीप्लाई करेगा तो हाइड्रोजन हो जाएगा हमारा तीन, और तीन से मल्टीप्लाई करेगा तो ऑक्सीजन कितना हो जाएंगे, नौ हो जाएंगे। इसका मतलब हमारे पास है तीन फॉस्फोरस है, लगा लीजिए तीन फॉस्फोरस, यहाँ पे ऑक्सीजन दे दीजिए, यहाँ पे ऑक्सीजन दे दीजिए। फॉस्फोरस बनाता है पांच बॉन्ड, तो यहाँ पे एक ऑक्सीजन दे दीजिए, यहाँ पे दीजिए ओ एच। अभी सब काउंट करेंगे हम लोग, ओ ओ और यहाँ दे दीजिए ओ एच, यहाँ दीजिए ओ और यहाँ दे दीजिए ओ एच। हाइड्रोजन है कितने, तीन से मल्टीप्लाई किया तो आपने तीन हो जाएगा, तो एक हाइड्रोजन यहाँ, एक यहाँ, एक यानी हाइड्रोजन की संख्या हो गया तीन। ऑक्सीजन की बात करिए, तीन से तीन इसमें है, तीन से मल्टीप्लाई किया तो हो जाएंगे नौ, तो यहाँ पे काउंट करिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी ऑक्सीजन भी आपके हो गए कितने, नौ। फॉस्फोरस तो तीन आपको दिख रहा है, एक दो तीन। आपसे पूछा है P O P bond, P O P bond, तो आप ही बताइए मुझे पीओपी बॉन्ड जो है कहाँ कहाँ है।
एक इसको पीओपी बॉन्ड कह सकते हैं, एक हो गया, एक यहाँ ले लीजिए, ये पीओपी बॉन्ड हो जाएगा, और एक यहाँ से उठा लीजिए, तो टोटल आपके पीओपी बॉन्ड कितने दिखे, पीओपी बॉन्ड आपको टोटल दिखे तीन। तो आंसर कितने हो जाएंगे, है ऑप्शन में क्या, तीन। ठीक है, तो ये स्ट्रक्चर आप देख लीजिए, समझ में आया होगा उम्मीद करते हैं। ठीक है, चलिए आइए अगला प्रश्न आते हैं हम लोग। अगला प्रश्न आपका है, गोताखोर ओ टू के साथ मिलकर ले जाते हैं, क्या लेके जाते हैं? कल बताए थे क्वेश्चन, बिल्कुल हीलियम, हाँ सही। हाँ रिवीजन नहीं करिएगा तो कैसे काम चलेगा, थोड़ा बहुत तो मेहनत करना ही पड़ेगा ना, लड्डू नहीं ना है कि बना करके दे दिया जाएगा और आप जो है टप टपा टप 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 मार लीजिए, बस हो जाएगा, एकदम शरीर मीठा मीठा हो जाएगा, तो लगेगा कि हाँ सब कुछ हो गया। अच्छा नहीं तो कुछ तो आपको भी पढ़ के आना पड़ेगा, कुछ संघर्ष करनी पड़ेगी आपको। ठीक है, चलिए आइए, सर्वाधिक विसरण क्षमता पाई जाती है, सर्वाधिक विसरण क्षमता किसमें पाई जाती है? हम्म हीलियम में। ये भी क्वेश्चन कल कराए थे, हीलियम में पाई जाती है। ठीक है, चलिए, हीलियम का मुख्य स्रोत क्या है? तो हीलियम का मुख्य स्रोत जो है वो सूर्य है। क्या है? सूर्य है। आइए अगला क्वेश्चन, निम्न में सर्वाधिक आयनन विभव किसका है? तो निम्न में सर्वाधिक आयनन विभव जो है आप याद रखिए फास्फोरस का आयनाइजेशन एनर्जी जो है सबसे ज़्यादा आपका ये दिए गए ऑप्शन है इसमें फास्फोरस का है। तो आपका ये पच्चीस क्वेश्चन के साथ ये सेट आज का होता है कंप्लीट। जो भी क्वेश्चंस कराए हैं ये सब अपने आप में बहुत अति महत्वपूर्ण है। जहाँ तक क्वेश्चन बीपीएससी ने पूछा है, और कुछ क्वेश्चन तो ऐसे थे जो पूछा हुआ था, और कुछ क्वेश्चन नया क्वेश्चन डाला गया है जो बीपीएससी मोर चांसेस है कि इस प्रश्न को पूछा जा सकता है। कंसेप्ट यही रहेंगे, अगर क्वेश्चन का अगर लैंग्वेज बदल जाए लेकिन प्रश्न आपका यही रहने वाला है। तो एग्जाम देने से पहले, एग्जाम में जब जाएं तो पहले एक बार जितना भी सेट कराया हुआ है एक बार ज़रूर देख करके जाएं, ज़रूर आपको लाभ मिलेगा और लाभ सुनिश्चित मिलेगा और आप चयन भी होंगे। सिलेक्शन इस बार आपका पक्का है। तो gyan ghar यूट्यूब चैनल से आप बने रहें। Thank you, thank you so much. जय हिंद साथियों।